सभी को नमस्कार है। कुछ मुद्दे ऐसे हो हैं जो ना छेड़ने ठीक हो हैं, पर बार बार न्यू कहे अगर उस एल पी ए छः सौ छियासी की बताओ, उसकी बताओ, पर्सनल नंबर पर मैसेज करें, फ़ोन भी आओ है। भाई मैं इसने छेड़ना चाहूँ नहीं था, पर चलो यह एल पी ए थी भाई छः सौ छियासी दो नंबर एम ए अंकाला की, जिस पर JBT भर्ती का भविष्य डिपेंड है। अगर यह केस ये जीत जाते हैं तो हो सका है पूरी भर्ती पर फर्क पड़ जाए, जैसे ये कह रहे हैं अगर पूरी भर्ती ही क्वेस होगी अगर यो मामला हो गया था, क्योंकि काफ़ा काफ़ी बड़ा मैटर है। अगर ऐसे रिजल्ट के साथ छेड़छाड़ होगी तो, तो वो चौटाला वाला काम हो जाएगा। अगर नंबर कम बत्ती कर दिए लिस्ट में, कुछ हद तक बात भी ठीक है, लेकिन मैं इससे इत्तेफाक नहीं रखता। हाँ भाई सच सुनो तो यो केस मैं नहीं मानता तुम जीत सकते हो, यो केस हार लिए हो, इस केस में ज़्यादा कुछ बचा नहीं है। फिर भी चलो जो अच्छी है बुरी है सारी बात सुननी चाहिए और चर्चा करनी चाहिए, और पॉजिटिव कमेंट्स आमंत्रित भी हैं। एल पी ए छः सौ छियासी by Pradeep Kumar versus state of Haryana, इसके चार ऑर्डर दिखाऊंगा मैं अपने, क्योंकि लंबी वीडियो हो जाएगी। ये तो ऑर्डर था भाई बीस चार दो हज़ार सत्रह का, सूर्यकांत और सुदीप अहलूवालिया का। इसमें after hearing learned counsel for the parties the interim order dated ग्यारह पाँच सोलह, ग्यारह पाँच सोलह ने इस पर डबल बेंच में स्टे लगा दिया था, वो भी दिखाऊंगा। The state of Haryana is directed to keep vacant Chamman post खाली रख दी थी भाई, और बाकी जितनी भी थी वे उनको भरने के लिए छूट दे दी थी सरकार को। The appointment order shall be made strictly in order of merit but not beyond the advertise. कह दिया था भाई स्ट्रिक्टली मेरिट पर ज्वाइन कराओ, लेकिन एडवर्टाइज पोस्ट से आगे नहीं जाना, क्योंकि उस टाइम तक ये सारे केसेस में जुड़ चुके थे, अंतिम कुमारी टाइप के जितनी भी है नौ सौ बारह वगैरह, तो उसमें जज साहब को पता चल गया था भाई तीन सौ छियालीस में गलत फैसला हो रहा है, इसलिए इन्होंने कह दिया था but not beyond the advertise post. Further the appointment shall be subject to final, लेकिन फिर भी ये कह दिया था भाई जो अपॉइंटमेंट होंगी वे इस पे होंगी फाइनल, अगर इस में कुछ गड़बड़ हो जाती है तो उनकी अपॉइंटमेंट भी कैंसिल होगी। लिस्ट ऑन चौबीस पाँच, ये बीस चार दो हज़ार सत्रह का ये ऑर्डर आया, ठीक है भाई। इसमें स्टे वेकेट हो गया था और उसके बाद सत्ताईस को इनकी ज्वाइनिंग हो गई थी फर्स्ट लिस्ट वालों की। अच्छा, इसमें ये ग्यारह पाँच सोलह का वो ऑर्डर है, इसमें महेश ग्रोवर थे, लीजा गिल थी एडवोकेट, इसमें ये प्रदीप कुमार वो है केस है सेम। ये चार ऑर्डर दिखाऊंगा आपने, दूसरा ही हो। सुनवाई के लिए अट्ठाईस पाँच। In the mean time appointment shall remain stayed, stayed यानी कि अपॉइंटमेंट पर स्टे कर दिया था अट्ठाईस पाँच तक, यानी आगे तक जब तक भी सुनवाई चलती, कोर्ट जब तक ना हटा ले वो स्टे कंटिन्यू रहता है। Entire interview record be seize, सारा इंटरव्यू का रिकॉर्ड सीज किया जाए। Kept in seal cover, seal cover में रखो और ऑनरेबल कोर्ट के सामने नेक्स्ट डेट पर रखो, प्रोड्यूस करो फोटोकॉपी रिकॉर्ड। ठीक हो गया भाई, यहाँ तक भी भाई ग्यारह पाँच सोलह को इस पर स्टे होया और बीस चार सत्रह को इस पर स्टे हटा दिया। तो स्टे हटा दिया तो कुछ सोचकर यहीं से हालत शुरू हो गई थी। तो भर्ती पे तो मुझे नहीं लगता अब कोई आँच आओगी भाई। हाँ, ये चम्मन कैंडिडेट जो पोस्ट लगी है बीच में, इन्होंने मांग करी हमारी पोस्ट और भी बढ़ाओ, हालांकि ऐसा कुछ मुझे नहीं लगता। चलो अब बात करते हैं तीसरे ऑर्डर पे, या C W P main case जो शुरू में लगा था, सी डब्ल्यू पी बीस हज़ार छियालीस ऑफ दो हज़ार चौदह नरेश कुमार के नाम से, या इसमें स्टे होया था भाई पहले अपॉइंटमेंट पे, क्योंकि ये ऑर्डर है देखो पच्चीस नौ चौदह का, और जैसा कि सबको पता है भाई चौदह आठ दो हज़ार चौदह को रिजल्ट आया था इसका, पहले लिस्ट आ गई थी। हालांकि ज्वाइनिंग इस केस के कारण उनकी नहीं हुई, हो जाती, लेकिन इस केस में स्टे था एम ए वाले में, इसमें केस स्टे था वो देखते हैं। Learned counsel for the petitioner submitted that in the result for the selection of the post JBT teacher initially declared, मैं रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है। The petitioner वर और इन द, द जो पिटिशनर मेरिट लिस्ट में नहीं आए। As per the criteria laid down सड़सठ परसेंट मार्क्स थे एकेडमिक के और तैंतीस थे इंटरव्यू के। हालांकि तीस नंबर पर पीटीआई ड्राइंग की भर्ती रद्द होगी, पर देखो उससे ज़्यादा भी नंबर थे, यहाँ पर तैंतीस थे, पर चलो वो किस्मत की बात होती है। In the criteria for award of marks for academic qualification as was displayed along with the result of selection, two extra marks were to be given higher qualification. भाई जो इनका नोटिफिकेशन था उसमें ये लिखा था कि हायर क्वालिफिकेशन होगी तो उसके दो नंबर दिए जाएंगे। The petitioner are post graduate, ये एम ए करे हुए है, पोस्ट ग्रेजुएट है। They had to be awarded, उनको दो नंबर मिलने चाहिए थे। इफ अगर उनको दो नंबर मिल जाते तो उनके मार्क्स लास्ट सेलेक्टेड कैंडिडेट से ज़्यादा हो जाते। ये रिप्रेजेंटेशन, एक रिप्रेजेंटेशन दी नौ नौ चौदह को, वहाँ पे एक भाई हमारा जो रिजल्ट में हमारे नंबर जोड़ दियो, पता लग गया होगा इन्हें कितना कहीं से लग गया होगा भाई। अब कहीं से क्या रिजल्ट आ लिया था, इन्होंने कहा था भाई हमारे नंबर दो नंबर नहीं जोड़े, लेकिन कोई नहीं सुनता बिना कोर्ट केस वहाँ। Therefore a fresh list of selection was displayed on दस नौ चौदह। भाई नौ ने रिप्रेजेंटेशन दी अगर हमारे दो नंबर नहीं जोड़े। दस तारीख ने एक नई लिस्ट काट दी भाई, fresh list, in which the candidates who were having post graduate qualification were given. जो दस तारीख ने लिस्ट काटी उसमें जितने भी पोस्ट ग्रेजुएट थे उनको दो नंबर हायर क्वालिफिकेशन के दे दिए, जो कि पहले जीरो नंबर था वहाँ पर दो नंबर शो हो गए दूसरी लिस्ट में जो दस नौ चौदह को आई। And out of the marks secured by them in the interview two marks were reduced. लेकिन इंटरव्यू में जो उनके जैसे तैंतीस नंबर का इंटरव्यू था, बाई चांस उनके हो पच्चीस, लेकिन इंटरव्यू में उनके दो घटा के तेईस कर दिए, एम ए के दो दे दिए, लेकिन इंटरव्यू में दो पच्चीस के तेईस कर दिए, दो घटा दिए, तो रिजल्ट तो सेम रहेगा। The selection list was kept the same, result तो सेम ही रहेगा, न्यून तो काट के न्यून रख दिए। टोटल नंबर तो जैसे साठ थे तो साठ रहे, चालीस करके बीस करके उसी तरह लगा लो।
हालांकि मैं पर्सनली अगर मेरी पूछो तो ये गलत था, यह चार सौ बीस थी, लेकिन भाई जब ये अधिकारी दबाना चाहो तो क्या इन्हें भी दबा सके है, सरकार जब दबाना चाहो तो क्या इन्हें भी दबा सके है। ये दबाया गया था मैटर, इन्हें देखा गया तो थारी बेइज्जती होगी, गलत हो गया भाई, इन उठा के इस बढ़िया चिपका दिया। हालांकि कोर्ट में नहीं रखेगा, क्योंकि कोर्ट में सारे गवाही देनी है सरकार के, भाई जो आओगे वो सरकार का, वो सरकार का बोल लगा। तो आप लोग इस कारण से मुझे नहीं लगता इस केस में ठहरोगे। Notice of motion to respondent number one two three only at the stage में नोटिस ऑफ मोशन हो गया तीन रेस्पोंडेंट का। Harish Rathi senior deputy advocate Haryana सरकार कोर्ट में था, उसने नोटिस ले लिया। On instruction from mister Yasin Mohammad assistant in the director elementary education Haryana, learned counsel for the state submitted that in a separate petition claiming that appointment to be post of JBT were given without verification of the document. भाई एक और उसमें रिट पिटीशन लगी थी जिसमें यह था कि भाई इनको बिना जांच के, कागजात जांच के अपॉइंटमेंट दी जा रही है। It has been undertaken by the state that no appointment letter will be issued without verification of, यानी लेकिन स्टेट के जो वकील थे जो भी थे उन्होंने ये कह दिया था भाई कोई भी इसमें बिना कागजात की जांच के अपॉइंटमेंट ऑर्डर नहीं दिया जाएगा। Considering the contention raised by learned counsel for the petitioner as an interim measure, एक अंतरिम मेजर के तौर पर it is directed that no appointment letter will be issued to any of the selected candidate till the next date of hearing. ये पच्चीस नौ को स्टे हो गया था भाई, जो चौदह आठ दो हज़ार चौदह को रिजल्ट आया चौरानवे सौ पचपन का, उस पर स्टे हो गया पच्चीस नौ चौदह को, और इनको किसी को ज्वाइनिंग नहीं मिली। इनको भी सत्ताईस चार दो हज़ार सत्रह में तीन साल बाद आकर ज्वाइनिंग मिली। हालांकि इस केस में कुछ नहीं होया, बड़ा ऑर्डर था। Entire record of selection shall be produced in court of the next next date पर सारा रिकॉर्ड कोर्ट ने मंगा लिया। राजेश बिंदल जज थे। ये हो गया भाई तीसरा ऑर्डर, यहाँ पे इन पर स्टे हो गया था। मैं कह रहा समझ में आती होगी ना सारी बात जो मैं कहना चाहूँ, जो आपने तो पता है मेरे से ज़्यादा। अब यो ऑर्डर है भाई वो, यो काफ़ी पच्चीस छब्बीस छब्बीस पेज का ऑर्डर था, आप इसने सारे ने पढ़ भी इसको हो, काफ़ी मुद्दे उठे थे इसमें आखिर में, लेकिन सबकी गवाही पुआई हो गए। मेन आखिरी दो पेज पढ़ते हैं। As per the C F S L report the result sheet previous and the result sheet P D F R one, में जो पुराना रिजल्ट था और जो आर वन और सेम है, दोनों बराबर हैं। With regard to candidate Chitralekha मैं इनका कोई मैटर था, पॉइंट वन वन का नंबर था, उन्होंने कह दिया भाई इससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, तीन डेसिमल में जाकर इतना अंतर हो जाएगा, छोड़ो इसको। Hence after going through the examination report dated अट्ठाईस तीन सोलह the and supplementary report dated इकतीस तीन सोलह coupled The query put by the court to Doctor M Bhaskar, Deputy Director, Central Forensics CFSL, the data base of backup file and the result sheet received from the custody of Manoj Kumar, Assistant Confidential Branch, shows that the original result was prepared on चौदह आठ दो हज़ार चौदह। यानी ये कह दिया भाई सारी रिपोर्ट ये कहती हैं जो ओरिजिनल रिजल्ट तैयार किया गया वो चौदह आठ चौदह को ही तैयार गया, उससे पहले कोई रिजल्ट तैयार नहीं किया गया था, कोई फेरबदल नहीं किया गया और यो रिजल्ट आउट कर दिया, इसलिए आर बता रहा हूँ मैं। There is no change in the original sheet, original जो रिजल्ट था उसमें कोई चेंज नहीं था। And the result sheet previous and the result sheet PDF are the one and the same. उसने बयान दे दिए भाई दोनों सेम है, कंप्यूटर की जांच करके फोरेंसिक वाले थे पूरे सारे कंप्यूटर कंप्यूटर उठा ले गए थे। Specially keeping in view that the data of entry of the information in the pen drive as per annexure A one attached with supplementary report dated इकतीस तीन सोलह clears doubt that the information in the circumstances can not be transferred. यानी सारी चीज़ें हक में चली गई भाई सरकार के, और जो ये दो नंबर वाले थे जो पिटिशनर थे इनके सारी चीज़ें खिलाफ जाती चली गई। वो किसी भी कारण गई हो सका है भाई सरकार ऐसे ही हुई, हम उसने ज़्यादा भी दावा नहीं कर सकते। The petitioners were only aggrieved about the mistake, भाई मिस्टेक थी। Since the original result dated चौदह आठ दो हज़ार चौदह is correct and there is no manipulation in the calculation of mistakes, भाई इसमें कोई मैनिपुलेशन नहीं थी, यो एक, एक तरह से सॉफ्टवेयर की खामी बता के कंप्यूटराइज उसमें हो गया और कुछ डेमो वगैरह भी करके दिखाया तो उन्होंने, वैसे ये दो नंबर यहाँ से यहाँ चले गए, हुआ होगा कुछ। Calculation of mistakes and marks in the academic qualification as well as the viva, the selection process, process does not require any interference, यानी कि जो भी होया है उस पर कोर्ट ने सहमति जता दी भाई, अब भी कोई छेड़छाड़ नहीं हुई और एम ए वाला का दावा बनता नहीं है किसी भी तरह से। हाँ वो एक तकनीकी खामी थी, कंप्यूटराइज हो गई थी, उसमें कोई मैनुअल नहीं था, ना किसी आदमी ने वो जानबूझ के की थी, ये कोर्ट ने बोल दिया। और जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कोई इंटरफेरेंस नहीं चाहता, कोर्ट का नहीं होना चाहिए। This there is no merit in the writ petition, और सिंगल जज ने कह दिया इस रिट पिटीशन में कोई मेरिट नहीं है। Hence the same is dismissed Ritu Bari जज इकतीस तीन सोलह को। अब यो मैटर जाता है फिर डबल बेंच में एल पी एम प्रदीप कौर, वहाँ जाके इनको स्टे मिलता है भाई पहली डेट पे, लेकिन वो स्टे फिर इनका बीस चार एक साल पाँच चार सुनवाई हो के, और सरकार ने चाहा तो तुड़वा दिया क्योंकि वो सारे तथ्य जो सामने रखा तो डबल बेंच को भी लग गया भाई इस स्टे में कोई ज़्यादा जम नहीं, हम खाम खा भर्ती रोक रहे हैं, आप इसको हटाओ और इनके ज्वाइनिंग के ऑर्डर करो। हाँ इनके फेवर में इतना किया कि वो चमन पोस्ट इनकी वैकेंट रख दी, वो आज भी वैकेंट है। अब देखो इस मामले में फाइनल पर आते हैं। वैसे तो मुझे नहीं लगता इस केस में ज़्यादा दम है अब, क्योंकि सरकारी जो तथ्य रखे गए हैं डबल बेंच भी उन्हीं रिपोर्ट पर निर्धारित होगी उन, क्योंकि इसके अलावा इन बच्चों के पास भी कुछ नहीं है। तो सरकार ने गड़बड़ करी हो फिर भी ये साबित कैसे करेंगे, ये तो नहीं कर पाओगे ना। हालांकि वो एक तरह की छेड़छाड़ है, कैसे नंबर कैसे कर सकोगे क्वालिफिकेशन के उसमें। तो भाई मेरा पर्सनल विचार तो ये है, बहस तो करियो ना, पर यो केस ज़्यादा नहीं चलेगा। अगर यो ज़्यादा चल जाए फिर पूरी भर्ती पे भी दिक्कत आओगी, जैसे आप लोग कह रहे हो, क्योंकि फिर तो पूरा सिस्टम खत्म माना जाएगा। भाई इतना बड़ा चार सौ बीस मानी जाएगी फिर तो, अगर यह सिद्ध होगी ना फिर तो पूरी रिजल्ट के साथ छेड़छाड़ हुई, फिर तो वो चौटाला वाला मैटर बन जाएगा। तो भाई बाकी बेस्ट विशेष सबको भाई, जो ज्वाइन हो गए उनके, जो ना है उनको भाई आगे कर दे। और भाई ये जो दो सौ छियालीस वाले पिटिशनर है नरेश कुमार, प्रदीप कुमार, भगवान भाई, इनकी भी सुना है। अगर मेरी बात पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। धन्यवाद।